टीम इंडिया बुधवार को ireland के खिलाफ क्लीन स्वीप करने के इरादे से उतरेगी। भारत और ireland के बीच तीन मैचों की टी ट्वेंटी I series का तीसरा व अंतिम मुकाबला डबलिन के the village में खेला जाएगा। jasprit bumrah की अगुवाई वाली टीम इंडिया जहां तीसरा टी ट्वेंटी जीतकर ireland का पत्ता साफ करना चाहेगी, वहीं मेजबान टीम की नजरें अपनी साख बचाने पर रहेंगी। तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में दोनों ही टीमों के प्लेइंग इलेवन में कुछ बदलाव देखने को मिल सकते हैं। भारतीय टीम जहां बेंच पर बैठे खिलाड़ियों को आजमाना चाहेगी, वहीं ireland खराब प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों की जगह कुछ नए चेहरों को मौका देना चाहेगी। इसमें रॉस अडायर और गैरेथ डेलनी जैसे खिलाड़ी शामिल हैं। तीसरे टी ट्वेंटी में उनतीस साल के विकेट कीपर बल्लेबाज जितेश शर्मा को डेब्यू का मौका दिया जा सकता है। वह टीम में sanju samson की जगह ले सकते हैं। इसके अलावा वॉशिंगटन सुंदर की जगह शहबाज अहमद को अंतिम ग्यारह में जगह मिल सकती है। तेज गेंदबाजी विभाग में भी एक बदलाव हो सकता है। प्रसिद्ध कृष्णा या अर्शदीप में से किसी एक को रेस्ट देकर मुकेश कुमार को मौका दिया जा सकता है। ये बदलाव एशियन गेम्स को लेकर भी किए जा सकते हैं। डबलिन के the village में वैसे तो बड़े स्कोर देखने को ज्यादा मिलते हैं, लेकिन पहले टी ट्वेंटी में यहाँ की पिच काफी स्लो रही थी। दूसरे टी ट्वेंटी में भी भारतीय टीम अट्ठारह ओवर तक तेजी से रन नहीं बना पा रही थी, लेकिन अंतिम दो ओवर में बयालीस रन बने और फिर स्कोर एक सौ अस्सी के पार गया। ऐसे में माना जा सकता है कि पिच गेंद और बल्ले दोनों के लिए मददगार हो सकती है और बल्लेबाज अगर आंखें जमा लें तो उनके लिए बड़े स्कोर करना आसान हो सकता है। अब ऐसे में देखने वाली बात होगी कि आखिर आज के मुकाबले में क्या भारतीय टीम क्लीन स्वीप करेगी या ireland अपनी साख बचाने में कामयाब हो सकती है।